दोस्तों, परिवार में गरीबी आने का कारण खासतौर से सावन के दिनों में महिलाओं को ऐसे नहीं सोना चाहिए। खासतौर से सावन के जब महीने चल रहे हों तो महिलाओं को गलती से भी ऐसे नहीं सोना चाहिए, पूरा परिवार बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, सावन के इस पवित्र महीने में पूजा पाठ, धार्मिक कार्य, धार्मिक यात्रा, कथा पाठ वगैरह का महत्व कई गुना बढ़ जाता है। शास्त्रों के अनुसार जब सावन शुरू होते हैं तो तभी से ही त्योहारों का आगाज शुरू हो जाता है। आपको बता दें, सावन के इस पवित्र महीने में अगर आप इस तरह से सोते हैं तो यकीनन आपके घर में गरीबी अपना वास हमेशा के लिए जरूर बना सकती है। आप राहु केतु से ग्रस्त हो सकते हैं। खास तौर से सावन के महीने में एक स्त्री को ऐसे कभी नहीं सोना चाहिए। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, सावन के इस पवित्र महीने में अच्छे स्वास्थ्य और देवी देवताओं की कृपा पाने के लिए हमें रोज सुबह ब्रह्म मुहूर्त में ही बिस्तर छोड़ देना चाहिए। ये पुरानी मान्यता है। ब्रह्म का मतलब परम तत्व या परमात्मा और मुहूर्त यानी शुभ समय। आमतौर पर रात के अंतिम समय यानी प्रातः चार से साढ़े पाँच बजे तक के समय को ब्रह्म मुहूर्त माना गया है। हमारी दिनचर्या सुबह उठने से आरंभ होती है, इसीलिए सुबह जल्दी उठना दिनचर्या का सबसे पहला और महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसी कारण हमारी प्राचीन परंपराओं में सुबह उठने का समय भी तय किया गया है और वो है ब्रह्म मुहूर्त। इस समय जागने से हमें कई लाभ मिलते हैं, जैसे बुद्धि की प्राप्ति, माँ लक्ष्मी का साथ, व्यक्ति की सुंदरता बढ़ती है और स्वास्थ्य व आयु में वृद्धि होती है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि जब खास तौर से सावन का महीना चल रहा हो तो व्रत रखने वाले व्यक्ति को पूजा करने के बाद दोबारा एकदम से सोना नहीं चाहिए। अगर आप ऐसी गलती करेंगे तो महादेव आपसे नाराज हो सकते हैं, भले ही आप दोपहर के समय सो सकते हैं। अगर आप ऐसी गलती करेंगे तो आप राहु केतु से ग्रस्त हो सकते हैं। सावन के इस पवित्र महीने में अन्य सदस्यों को इस नियम का पालन जरूर करना चाहिए और सुबह नियमित समय पर यानी ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि इस समय राहु केतु भी अपने अस्तित्व में होते हैं, जो आपको बुरी तरह से प्रभावित कर सकते हैं, आपका अशुभ समय बुरा दौर ला सकते हैं। इसीलिए खास तौर से सावन के इस पावन पवित्र महीने में हर किसी व्यक्ति को सुबह के समय जल्दी बिस्तर छोड़ देना चाहिए।
कम से कम सुबह छह बजे से पहले तो आपको उठ जाना चाहिए। दोस्तों, सावन के पवित्र महीने में नहीं खानी चाहिए ये चीजें। सावन में जो व्यक्ति मांस मदिरा का सेवन करता है तो उसे नरक जाना पड़ता है। सावन के महीने में बैगन का सेवन भी नहीं करना चाहिए, इस समय ये अशुद्ध हो जाता है। सावन के महीने में साग सब्जियां खाने से बचना चाहिए। ऐसे समय में इन सब्जियों में जानलेवा घातक कीड़े मकोड़े आपके घर तक आ सकते हैं और ये कीड़े आपके मुंह के संपर्क में आने के बाद आपकी जान भी ले सकते हैं। दोस्तों, आप में से कौन-कौन सुबह के समय जल्दी उठता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और लिखें हर हर महादेव। महादेव आपके सभी बिगड़े कार्य को पूरा करे। भोले शंकर के लिए एक लाइक तो बनता है।